हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका डॉक्टर Fareed Pharmacy में। और आज हम जानेंगे आईवी इंजेक्शन कैसे लगाए जाते हैं और किस बात का इसमें ध्यान रखा जाता है और कौन-कौन से सामान की हमें आवश्यकता पड़ती है। फ्रेंड्स, इंजेक्शन लगाने से पहले हमें ग्लव्स की आवश्यकता पड़ती है। इन केस ऑफ इमरजेंसी अगर ग्लव्स नहीं है तो हमें लिक्विड डिटॉल से हाथों को अच्छी प्रकार से धो लेना चाहिए ताकि किसी भी प्रकार के बैक्टीरिया के संक्रमण से हम बच सकें। फ्रेंड्स, इसके बाद हमें चाहिए turning kit, cotton, Dispovan, needle, spread और इंजेक्शन जो हम लगाना चाहते हैं। फ्रेंड्स, इतनी सारी सामग्री इकट्ठी करने के बाद में हमें इंजेक्शन को अच्छे से घोल लेना चाहिए और नीडल के ज़रिए डिस्पोवैन में इंजेक्शन भर लें। एक बात का हमें ख्याल रखना है, नीडल में और डिस्पोवैन में एयर बिल्कुल नहीं रहनी चाहिए। फ्रेंड्स, एक कॉटन लेयर बना लें और उसको स्प्रेड में अच्छी प्रकार से भिगो लें। जहां पर हमें इंजेक्शन लगाना है वहां भी स्प्रेड को थोड़ा सा लगा दें ताकि इंजेक्शन से निकलने वाले ब्लड के संपर्क में किसी तरह के भी बैक्टीरिया ना आ सकें। फ्रेंड्स, टर्निंग किट को अच्छे से बांध लें जिससे कि बीन्स नज़र आने लगे और इंजेक्शन को बीन्स में इंजेक्ट कर दें। इसके बाद में टर्निंग किट को ढीला कर दें या खोल दें। फिर थोड़ा सा ब्लड डिस्पोवैन में खींच लें। इससे ये पता चल जाता है क्या इंजेक्शन ठीक से बीन्स में लगा है या बीन्स से आउट है। फ्रेंड्स, अब इंजेक्शन धीरे-धीरे प्रॉपरली इंजेक्ट कर लें ताकि पेशेंट को तकलीफ़ ना हो।